हेलो दोस्तों, मेरा नाम है शिवम तिवारी और आप देख रहे हैं मेरा चैनल BuyZara Hatke। आज की वीडियो में आपको बताने वाला हूं top five laptop under twenty five thousand rupees.
Twenty five thousand rupees की सीरीज में जो हमारा फर्स्ट laptop है वो है HP का fifteen A P U dual core A nine processor. आइए फ्रेंड्स देखते हैं इसके कुछ specification और देखते हैं क्या है इसमें खास। यदि फ्रेंड्स बात करें हम इसके हाईलाइट्स की तो यहाँ पे हमें जो प्रोसेसर देखने को मिलता है वो A M D का A P U dual core A nine processor देखने मिलता है। और बात करें यदि हम यहाँ के ram की तो यहाँ पे हमें D D R four four G B की ram मिलती है। operating system में हमें DOS, hard disk में हमें वन टी बी की hard disk, डिस्प्ले में हमें पंद्रह पॉइंट छह इंचेस का डिस्प्ले यहाँ देखने को मिलता है। आइए फ्रेंड्स बात करते हैं हम इसकी कुछ specification की। यहाँ पे फ्रेंड्स सेल्स पैकेज में हमें laptop, battery, power adapter, user guide और वारंटी डॉक्यूमेंट्स मिलते हैं। बात करें इसके मॉडल नंबर की, fifteen B W zero nine four A U इसका मॉडल नंबर है। आइए फ्रेंड्स देखते हैं इसके बैटरी सेल्स। यहाँ पे हमें चार बैटरी सेल्स मिलते हैं। बात करें प्रोसेसर के ब्रांड की तो यहाँ पे हमें प्रोसेसर का ब्रांड है वो A M D मिलता है। यदि प्रोसेसर के नेम की बात करें तो यहाँ पे हमें A P U का dual core A nine processor देखने को मिलता है। यहाँ पे हमें चार जी बी की RAM, D D R four, one T B की hard disk, A nine seven generation processor. यहाँ पे हमें थ्री पॉइंट जीरो गीगाहर्ट्ज की प्रोसेसर की क्लॉक स्पीड मिलती है, जिसको हम turbo boost three point five gigahertz तक ले जा सकते हैं। यहाँ पे मेमोरी स्लॉट दो मिलते हैं, एक्सपेंडेबल मेमोरी सोलह जी बी है। ram की फ्रिक्वेंसी की बात करें तो यहाँ पे हमें अठारह सौ छियासठ मेगाहर्ट्ज की फ्रिक्वेंसी मिलती है। यहाँ पे हम कैशे की बात करें तो हमें एक एम बी का कैशे मिलता है। और आर पी एम की बात करें यहाँ पे हम तो हमें चौवन सौ आर पी एम की यहाँ पे hard disk मिलती है। ग्राफिक्स की बात करें तो यहाँ पे हमें A M D के रेडियन are five के ग्राफिक्स मिलते हैं। operating system में यहाँ पे हमें DOS मिलता है। बात करें यहाँ पे हम U S B port की तो यहाँ पे हमें टू पॉइंट जीरो का एक पोर्ट मिलता है और दो थ्री पॉइंट जीरो के पोर्ट मिलते हैं, एक H D M I port. यहाँ पे फ्रेंड जो स्क्रीन का हमें जो साइज मिलता है वो पंद्रह पॉइंट छह इंचेस है। और रेजोल्यूशन की बात करें तो यहाँ पे हमें hd resolution देखने को मिलता है। फ्रेंड बात करें यदि हम इसकी स्क्रीन टाइप की तो यहाँ पे हमें एल ई डी बैकलिट्स मिलती हैं। और बात करें एक्सटर्नल की, यहाँ तो हमें डी वी डी राइटर भी मिलता है। और फ्रेंड price के हिसाब से ये best laptop है। आप यदि इसको Buy करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दी हुई है, आप वहां से Buy कर सकते हैं। आइए फ्रेंड्स बात करते हैं हम अपने अगले laptop की, जो है एस का Inspire three core i three six generation. और फिर बात करें इसके हाईलाइट की तो यहाँ पे हमें इंटेल का I three processor मिलता है सिक्स genration का, डी डी आर फोर की फोर जी बी ram मिलती है, Linux Ubuntu operating system के साथ मिलता है। यहाँ पे हमें पाँच सौ जी बी की hard disk और पंद्रह पॉइंट छह इंचेस की डिस्प्ले देखने को मिलती है। आइए फ्रेंड्स बात करते हैं इसके specification की। तो हमें सेल्स पैकेजिंग में laptop, battery, power adapter, user guide और वारंटी डॉक्यूमेंट मिलते हैं। मॉडल नंबर की इसकी हम बात करें तो A three one five five one इसका मॉडल नंबर है। सीरीज की बात करें तो इंस्पायर थ्री से है।
यहाँ बात करें फ्रेंड यदि हम बैटरी सेल्स की तो यहाँ पे हमें दो बैटरी के सेल्स मिलते हैं और बैटरी बैकअप की यदि हम बात करें तो ये सिक्स पॉइंट फाइव आवर्स की यहाँ पे हमें बैटरी बैकअप देखने को मिलता है। प्रोसेसर की branding friend Intel i three six generation, four G B की RAM, D D R four, पाँच सौ जीबी की hard disk, six generation का processor, two point zero gigahertz की यहाँ पे हमें क्लॉक स्पीड देखने को मिलती है, एक्सपेंडेबल मेमोरी ट्वेल्व जीबी तक। यहाँ पे हम बात करें प्रोसेसर कैशे की तो यहाँ पे तीन एम बी का प्रोसेसर कैशे मिलता है। और फ्रेंड बात करें यदि यहाँ पे आर पी एम की तो यहाँ पे हमें चौवन सौ आर पी एम की hard disk मिलती है। यहाँ पे ग्राफिक प्रोसेसर की बात करें तो यहाँ पे हमें इंटेल के इंटीग्रेटेड hd पाँच सौ बीस ग्राफिक मिलता है। operating system की बात करें तो यहाँ पे हमें linux operating system मिलता है। यहाँ पे हमें थ्री पॉइंट जीरो का एक usb पोर्ट और टू पॉइंट जीरो के दो usb पोर्ट मिलते हैं। डिस्प्ले की बात करें तो यहाँ पे फिफ्टीन पॉइंट सिक्स इंचेस का डिस्प्ले मिलता है। यहाँ पे hd resolution मिलते हैं। अब बात करें यदि हम इसके डिस्प्ले की टाइप की तो यहाँ पे हमें एल ई डी बैकलाइट्स के साथ मिलता है। यदि हम बात करें एसर के इंस्पायर थ्री I three की, चौबीस हजार नौ सौ नब्बे रुपए में मिलता है और आप इसे Buy करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दी हुई है, आप वहां से आके इसके specifications को चेक कर सकते हैं। आइए फ्रेंड्स अब हम बात करते हैं अपने अगले laptop की जो है HP का A P U dual core A nine processor. यहाँ फ्रेंड्स मैं आपको dual core processor A nine इसलिए सजेस्ट कर रहा हूँ क्योंकि यहाँ पे फ्रेंड्स हमें एक्स्ट्रा एडिशन में दो जीबी का ग्राफिक कार्ड देखने को मिलता है। आइए फ्रेंड्स बात करते हैं इसके हाईलाइट्स की। यहाँ पे हमें A M D का dual core A nine processor देखने को मिलता है, चार जीबी की D D R four RAM, sixty four bit Windows का ten operating system, one T B की hard disk और फिफ्टीन पॉइंट सिक्स इंचेस का डिस्प्ले देखने को मिलता है। आइए फ्रेंड्स बात करते हैं इसके specification की। तो हमें यहाँ सेलर पैकेज में हमें laptop, battery, power adapter, user guide, warranty document और इसके मॉडल नंबर की बात करें तो यहाँ पे हमें fifteen Q B Y zero zero two A X इसका मॉडल नंबर है। यहाँ पे बैटरी सेल की बात करें तो यहाँ हमें फोर सेल मिलते हैं। यदि हम यहाँ पे ग्राफिक कार्ड की बात करें तो यहाँ पे हमें डी डी आर थ्री का दो जीबी का डेडिकेटेड ग्राफिक कार्ड देखने को मिलता है। यदि फ्रेंड्स यदि आप गेमिंग के शौकीन हो, यदि आप लो सेटिंग में भी गेमिंग खेलना चाहते हो तो आप दो जीबी का ग्राफिक कार्ड ले सकते हो, आप बेसिक गेमिंग यहाँ से कर सकते हो। और यदि आप वीडियो एडिटिंग भी करते हो तो मैं सजेस्ट करूंगा आप ये वाला laptop ले सकते हो क्योंकि ए नाइन प्रोसेसर के साथ आपको यहाँ पे दो जीबी का ग्राफिक कार्ड मिलता है, तो आप इसको भी Buy कर सकते हो। आइए फ्रेंड बात करते हैं इसके हम प्रोसेसर ब्रांड की। यहाँ पे हमें A M D का मिलता है ए नाइन प्रोसेसर, चार जीबी की RAM, D D R four, one T B hard disk, A nine seven generation processor, three point zero gigahertz की इसकी हमें क्लॉक स्पीड मिलती है जो कि बहुत ही अच्छी बात है। इस क्लॉक स्पीड को हम टर्बो बूस्ट भी कर सकते हैं थ्री पॉइंट सिक्स गीगाहर्ट्ज तक। यहाँ पे हमें मेमोरी के दो स्लॉट्स मिलते हैं, एक्सपेंडेबल मेमोरी सोलह जीबी। RAM फ्रीक्वेंसी की बात करें तो यहाँ पे हमें अठारह सौ छियासठ मेगाहर्ट्ज की RAM फ्रीक्वेंसी मिलती है। कैशे की बात करें तो यहाँ पे हमें वन एम बी का कैशे मिलता है और आर पी एम की बात करें तो यहाँ पे हमें चौवन सौ आर पी एम मिलता है। यहाँ पर दो जीबी की डेडिकेटेड ग्राफिक के साथ हमें A M D का रेडियन फाइव ट्वेंटी एस ग्राफिक भी मिलता है। बात करें इसके operating system आर्किटेक्चर की तो sixty four bit operating system की बात करें तो windows टेन। यहाँ पे हमें usb port three point zero के दो usb पोर्ट मिलते हैं और टू पॉइंट जीरो के एक usb पोर्ट मिलता है। यहाँ पे हमें hd डिस्प्ले देखने को मिलता है। और बात करें यदि हम इसके डिस्प्ले टाइप की तो यहाँ पे हमें एल ई डी बैकलाइट्स देखने मिलती है। इस बजट रेट में यदि आप वीडियो एडिटिंग करना चाहते हैं या फिर गेमिंग के थोड़ा शौकीन हैं तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा आप HP के A P U dual core A nine processor के साथ जा सकते हैं क्योंकि यहाँ पे आपको डेडिकेटेड दो जीबी का ग्राफिक कार्ड मिलता है जो आपको इसकी मदद करेगा।
आइए फ्रेंड्स, अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट laptop की ओर, जो है Lenovo का A P U dual core A nine seven generation. आइए फ्रेंड्स, देखते हैं हम इसमें हाईलाइट्स। यहाँ पे हमें A M D dual core A nine का प्रोसेसर मिलता है सेवन genration का, D D R four four G B RAM मिलती है। यहाँ पे operating system हमें DOS मिलता है। बात करें hard disk की तो यहाँ पे हमें वन टी बी की hard disk मिलती है। यहाँ पे बात करें हम फ्रेंड डिस्प्ले की तो यहाँ फिफ्टीन पॉइंट सिक्स इंचेस का डिस्प्ले मिलता है। अब देखते हैं हम इसके कुछ specification. यहाँ पे जो बैटरी बैकअप है अप टू फाइव आवर्स है। यहाँ पे बैटरी सेल की बात करें तो दो सेल्स मिलते हैं यहाँ पे हमें। प्रोसेसर ब्रांड की बात करें तो A M D A P U dual core A nine processor seven generation, four G B RAM, D D R four, one T B hard disk, A nine seven generation. यहाँ पे हमें थ्री पॉइंट जीरो गीगाहर्ट्ज की क्लॉक स्पीड देखने को मिलती है, जिसको हम टर्बो बूस्ट कर सकते हैं थ्री पॉइंट सिक्स गीगाहर्ट्ज तक। यदि हम बात करें इसके आर पी एम की, यहाँ पे हमें चौवन सौ आर पी एम देखने को मिलता है। फ्रेंड बात करें यदि हम इसके ग्राफिक प्रोसेसर की तो यहाँ पे हमें इंटेल के इंटीग्रेटेड hd ग्राफिक ही मिलते हैं और operating system में यहाँ पे फ्रेंड हमें विंडो टेन मिलता है। बात करें usb पोर्ट की तो थ्री पॉइंट जीरो का एक usb पोर्ट और टू पॉइंट जीरो के वन usb पोर्ट मिलता है और यहाँ पे हमें इसके साथ साथ एक hdmi port भी मिलता है। बात करें इसके डिस्प्ले की तो यहाँ पे हमें फिफ्टीन पॉइंट सिक्स इंचेस का यहाँ पे डिस्प्ले मिलता है hd रेजोल्यूशन के साथ। और यहाँ पे स्क्रीन के टाइप की बात करें तो यहाँ पे हमें एल ई डी बैकलाइट्स भी देखने को मिलती है। Lenovo का A P U dual core A nine seven generation का जो हमें laptop मिलता है वो मिलता है हमें सिर्फ बीस हजार नौ सौ नब्बे रुपए में। यदि इसको आप Buy करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दी हुई है। आइए फ्रेंड्स, देखते हैं हम अपने नेक्स्ट laptop की ओर, जो है एसर का E S fifteen core i three six generation. आइए फ्रेंड, देखते हैं हम इसके हाईलाइट्स। यहाँ पे हमें इंटेल कोर I three मिलता है सिक्स genration का, फोर जी बी की D D R four RAM मिलती है, sixty four bit Linux Ubuntu operating system, पाँच सौ जी बी की hard disk और फिफ्टीन पॉइंट सिक्स इंचेस का डिस्प्ले देखने मिलता है। आइए फ्रेंड, देखते हैं हम इसका specification. बात करें इसके दिया मॉडल नंबर की तो यहाँ मॉडल नंबर है जो वो है E S one five seven two three three M eight. Battery backup में यहाँ पे हमें सिक्स पॉइंट फाइव आवर्स का बैटरी बैकअप मिलता है अप टू। बैटरी सेल की बात करें तो यहाँ हमें चार सेल देखने मिलते हैं। यहाँ प्रोसेसर ब्रांड की बात करें तो हमें Intel core i three six generation, four G B RAM, D D R four, पाँच सौ जी बी की यहाँ पे हमें hard disk मिलती है, टू पॉइंट जीरो गीगाहर्ट्ज की यहाँ पे हमें क्लॉक स्पीड देखने को मिलती है। यहाँ पे expandable memory up to sixteen G B है। कैशे की बात करें तो यहाँ पे हमें तीन एम बी का कैशे मिलता है। आर पी एम की बात करें तो यहाँ पे हमें चौवन सौ आर पी एम मिलता है। आइए फ्रेंड, देखते हैं इसके हम ग्राफिक प्रोसेसर की। तो यहाँ पे इंटेल के integrated H D five twenty ही देखने मिलते हैं। बात करें operating system की तो यह दोनों वेरिएंट में अवेलेबल है, या linux में भी मिल जाता है और विंडो टेन में भी मिलता है। usb पोर्ट की बात करें तो टू पॉइंट जीरो के दो पोर्ट मिलते हैं और थ्री पॉइंट जीरो के एक पोर्ट हमें यहाँ पे देखने को मिलता है। बात करें फ्रेंड यदि हम इसके यहाँ पे डिस्प्ले की तो फिफ्टीन पॉइंट सिक्स इंचेस के यहाँ पे हमें डिस्प्ले मिलता है hd पिक्सल्स के साथ और एल ई डी बैकलाइट्स यहाँ पे भी हमें देखने मिलते हैं। सभी laptop में हमें सी डी और डी वी डी राइटर मिलता है और सभी कंपनियों के इनबिल्ट features देखने को मिलते हैं।
Acer का A S fifteen core i three six generation ये हमें चौबीस हजार नौ सौ नब्बे रुपए में मिलता है। यदि इसको आप Buy करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दी हुई है। अब हम बात करते हैं Lenovo के IdeaPad Core i three six generation की। तो फ्रेंड यहाँ हाईलाइट में हमें इंटेल के i three processor six generation देखने को मिलता है। चार जीबी की D D R four RAM मिलती है। operating system की बात करें तो यहाँ पे हमें DOS मिलता है, वन टी बी की hard disk, fifteen point six inches का डिस्प्ले। चलते हैं हम इसके specification की ओर। बात करें यदि हम इसके मॉडल नंबर की तो I P three twenty E इसका मॉडल नंबर है। बैटरी बैकअप की बात करें तो यहाँ पे हमें अप टू फाइव आवर्स की मिलती है और बैटरी सेल्स की बात करें तो यहाँ पे हमें दो सेल्स देखने को मिलते हैं। प्रोसेसर और मेमोरी features में देखें तो यहाँ पे हमें Intel i three core six generation, four G B की D D R four RAM, one T B की hard disk, six generation का processor, two point zero gigahertz का हमारी क्लॉक स्पीड मिलती है यहाँ पे फ्रेंड्स हमें। एक्सपेंडेबल मेमोरी सिक्सटीन जीबी, यहाँ पे जो क्रैश है हमें तीन एम बी मिलता है। आर पी एम की बात करें तो यहाँ पे हमें चौवन सौ आर पी एम देखने को मिलता है। ग्राफिक्स की बात करें तो यहाँ फ्रेंड्स वही इंटीग्रेटेड hd graphic Intel की। windows की बात करें तो यहाँ पे हमें DOS या फिर Windows ten. U S B port की यदि हम बात करें तो फ्रेंड यहाँ पे हमें एक usb type c का एक पोर्ट मिलता है और थ्री पॉइंट जीरो के दो पोर्ट मिलते हैं। U S B type C friend बहुत कम ही laptop में यूज हो रहा है, लेकिन फ्यूचर के लिए बहुत ही ज्यादा अच्छा है type c पोर्ट, क्योंकि इसमें डेटा ट्रांसफर की जो स्पीड होती है वो बहुत ही अच्छी होती है। आइए फ्रेंड्स देखते हैं इसके डिस्प्ले की। तो यहाँ पे हमें फिफ्टीन पॉइंट सिक्स इंचेस का डिस्प्ले मिलता है hd पिक्सल्स के साथ, एल ई डी बैकलाइट्स भी यहाँ पे हमें देखने मिलते हैं। बात करें यदि हम इसके price की तो ये हमें पच्चीस हजार नौ सौ नब्बे रुपए में मिलता है। यदि आप इन सभी laptop को Buy करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दी हुई है, आप वहां जाके इनके specification को चेक कर सकते हैं और Buy कर सकते हैं।
यदि आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज इसे लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। Thank you for watching this video.